हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल STANDBPSC में। दोस्तों फिर से एक बार आ, आ गए हैं मज़ेदार टॉपिक लेकर, संविधान सभा। संविधान सभा का विकास का इतिहास और प्रमुख समितियों के अध्यक्ष के बारे में हम लोग जानेंगे, जो भारत के विभिन्न परीक्षाएं हैं, एनटीपीसी ग्रुप डी, एसएससी पटवारी, स्टेट एग्जाम, इन सभी में यह प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग आज क्लियर कर लेते हैं इस प्रश्न को, रखो नीचे। तो देखिए हम लोग जान लेते हैं इसको, आज सीख लेते हैं, फिर इसके बाद हम लोग संविधान के स्रोत जानेंगे। बारी बारी से हम सारा टॉपिक संविधान का करवा देंगे दोस्तों, आप वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, पेशेंस रखिएगा, सब आपको समझने में आएगा। और भारत के जितने भी कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम होते हैं दोस्तों, वो सभी में यहाँ से प्रश्न दो से तीन नंबर के बनते हैं। आज अगर ये सीख लेते हैं तो दो से तीन नंबर आपका क्लियर हो जाएगा और कभी आप नहीं फंसेंगे, ठीक ना। तो अगर यह pdf आपको चाहिए तो आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, STANDBPSC टेलीग्राम, और जुड़ कर ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से यह pdf, pdf आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान, ठीक, भारतीय संविधान का विकास का इतिहास हम लोग जान लेते हैं कैसे हुआ था। देखिए संविधान के पहले बारे में जान लीजिए। संविधान देखिए विधि का शासन नहीं होता है, किसी देश का यह दस्तावेज भी नहीं होता है, ठीक ना, कि आप ये कुछ भी करें। यानी संविधान क्या है दोस्तों, लोगों का एक दस्तावेज है, कानूनी दस्तावेज है, जिसमें हमारे संविधान निर्माताओं का बहुत सारा योगदान है। ओके, और समय समय पर इसमें क्या संशोधन किया जाता है। तो देखिए संविधान किसी देश का कानूनी दस्तावेज है और किसी भी देश का संविधान उसकी राजनीतिक व्यवस्था का वह बुनियादी ढांचा है, ढांचा निर्धारित करता है जिसके अंतर्गत उसकी जनता शासित होती है। संविधान को शक्ति कहाँ से मिलती है? जनता से। ओके, याद रखिएगा। तो भारत में जो संविधान है वो लिखित संविधान है और सबसे बड़ा संविधान है, याद रखिएगा। और पूछेगा कि कौन सा ऐसा देश है जहाँ पर संविधान नहीं लिखा हुआ है, राजा का शासन है, तो ब्रिटेन है। अलिखित मतलब वहाँ संविधान नहीं लिखा गया। उसके बाद है देखिए सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट आता है। ओके, फिर उसके बाद उन्नीस सौ पैंतीस में भारत शासन अधिनियम आता है और उसके बाद कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस में आता है और उसी कैबिनेट मिशन के तहत हमारा संविधान सभा का निर्माण शुरू होता है दोस्तों। समझ गए? आगे देखिए, आगे क्या है आपका कि सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट आता है। देखिए, जब सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी की लड़ाई और सत्रह सौ चौंसठ के बक्सर के युद्ध को अंग्रेजों ने जीत लिया था और बंगाल पर British British East India Company के शासन हो गया। इसी शासन को अनुकूल बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने समय समय पर क्या किया, कई तरह के एक्ट पारित किए भारत में, जो भारतीय संविधान के विकास के लिए सीढ़ियाँ बनी। तो रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कोलकाता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई, जिसके पहले मुख्य न्यायाधीश एलिजा इम्पे थे। ये प्रश्न पूछा जाता है कि रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कोलकाता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई, तो सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। वही पूछ देगा कि कोलकाता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कौन से एक्ट के तहत की गई, तो रेगुलेटिंग एक्ट के तहत की गई। याद रखिएगा, क्लियर हुआ। अब देख लीजिए कोलकाता का यही है कोर्ट, पहले कोलकाता जो था सुप्रीम कोर्ट। आगे देखिए, उसके बाद जानते हैं 1935 भारत शासन अधिनियम। इसमें क्या हुआ था, तो भारत संविधान के बहुत सा भाग जो है इस अधिनियम से लिया गया। हाँ, मतलब 250 अनुच्छेद जो है वो 1935 अधिनियम के तहत हमारे संविधान में समाहित किया गया है। और इसी अधिनियम द्वारा म्यांमार को भारत से क्या कर दिया गया, अलग कर दिया गया। म्यांमार को देख लीजिए, यहाँ पर म्यांमार है और इसको क्या कर दिया गया, इसी अधिनियम के द्वारा अलग कर दिया गया। और इसी 1935 अधिनियम के द्वारा भारतीय रिजर्व बैंक की क्या हुई, स्थापना की गई। क्लियर हुआ। आगे देखिए, अब जानिए 1946 में कैबिनेट मिशन का गठन जो हुआ उसका क्या-क्या विधि व्यवस्था था। देखिए, सबसे पहले 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन के तहत भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का क्या किया गया, गठन किया गया। और संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या उस समय कितनी थी, तीन सौ नवासी। संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी, तो तीन सौ नवासी थी। और दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधित्व थे। तीन सौ उनासी में दो सौ बानवे जो प्रतिनिधि थे वो ब्रिटिश प्रांतों के थे और तिरानवे जो थे वो देसी रियासतों के प्रतिनिधि कर रहे थे और चार जो थे वो चीफ कमिश्नर थे। याद रखिएगा, दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांतों से, तिरानवे देसी रियासतों से और चार चीफ कमिश्नरिया थे। आगे देखिए, आगे है संविधान सभा। संविधान सभा कितने कितने हुए हैं, देखिए 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक होती है, 11 दिसंबर 1946 को दूसरी बैठक होती है और 13 दिसंबर 1946 को तीसरी बैठक होती है। हम अब बारी बारी से इनको जान लेते हैं। 9 दिसंबर 1946 को क्या हुआ था, देखिए संविधान सभा की पहली बैठक हुई, ठीक ना, 9 दिसंबर 1946 को, और सभा के सबसे बुजुर्ग सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया, ठीक। फिर उनके जो विरोधी थे, मुस्लिम लीग थी, तो उन लोगों ने इस बैठक का क्या किया दोस्तों, विरोध किया। अगर आपका गांव में कोई विरोधी होगा तो देखते होंगे, जाहिर सी बात है अगर आप अच्छा काम करेंगे तो वो लोग आपका विरोध करेंगे, वैसे ही था यहाँ पर। फिर बाद में आता है दूसरी बैठक, ग्यारह दिसंबर 1946 को होता है और इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना जाता है। अस्थायी और अस्थायी याद रखिएगा, दो दिन बाद। फिर फिर दो दिन के बाद अंतराल के बाद तेरह दिसंबर 1946 को क्या होता है, तीसरी बैठक होती है संविधान सभा की और जवाहरलाल नेहरू ने जवाहरलाल नेहरू ने सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया और इसी के साथ संविधान बनने की कार्रवाई शुरू हो गई। आगे है संविधान सभा के प्रमुख समितियां और अध्यक्ष। देखिए संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे, याद रखिएगा संविधान सभा के संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उसके बाद पूछेगा प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर. प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर. प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रांतीय प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। और संघीय समिति के अध्यक्ष कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू। संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू। संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू। और राष्ट्र ध्वज समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राष्ट्र ध्वज समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राष्ट्र ध्वज समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। याद हुआ? चलिए आगे देखिए, यहीं पे हम याद करवा देंगे आप लोगों को। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को यह घोषणा कर दिया गया कि भारत को बांट दिया जाएगा दो भागों में, भारत का बंटवारा होगा। ठीक है, माउंटबेटन ने घोषणा कर दिया तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। फिर देखिए दो महीने बाद यानी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को बांट दिया गया और एक चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को भारत और एक पाकिस्तान, भारत के टुकड़े कर दिए गए। तो देश के विभाजन के बाद संविधान सभा का पुनर्गठन 31 अक्टूबर को उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया। पुनर्गठन पूछेगा, संविधान सभा का पुनर्गठन कब किया गया, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। संविधान सभा का पुनर्गठन कब किया गया, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। और इसमें सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी, तो बोलिएगा दो सौ निन्यानवे, ठीक ना, दो सौ निन्यानवे, जिसमें प्रांतीय सदस्य प्रांतों से कितने से दो सौ उनतीस और देसी रियासतों से कितने थे, सत्तर। प्रांतों से दो सौ उनतीस और देसी रियासतों से सत्तर थे, ठीक है।
आगे देखिए, आगे प्रश्न है दोस्तों, दुनिया भर के संविधान को बारीकी से परखने के बाद बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान का मसौदा तैयार किया। इन्हें संविधान का पिता भी कहा जाता है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान पूरी तरह से तैयार हो गया और इसे संविधान सभा द्वारा पारित कर दिया गया। 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया गया। याद रखिएगा, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब यह पूरी तरह से तैयार हो गया, उसी वियोग में 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। और 26 जनवरी 1950 को भारत में संविधान लागू कर दिया गया और भारत एक गणतंत्र देश बन गया। गणतंत्र का मतलब समझते हैं दोस्तों, राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जो इसका असली हकदार होगा। गरीब का बेटा भी राजा बन सकता है। गणतंत्र का मतलब ये हुआ। अगला देखिए, संविधान निर्माण के प्रक्रिया में कुल दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगे। कितने? दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगे। और संविधान के प्रारूप पर कुल 114 दिन बहस हुई। संविधान के प्रारूप पर कुल 114 दिन की बहस हुई और संविधान के निर्माण पर कुल मिलाकर तिरसठ लाख छियानवे हज़ार सात सौ उनतीस रुपये खर्च हुए। पूछा जाएगा कि संविधान बनाने में कितने रुपये खर्च हुए थे, तो बोलिएगा तिरसठ लाख छियानवे हज़ार सात सौ उनतीस, ठीक ना। जब संविधान बना तो इसमें कुल 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। मूल संविधान इसको बोलते हैं। पुराने संविधान यानी मूल संविधान में 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी, लेकिन वर्तमान में इसे संशोधन कर कर जो नए संविधान है उसमें 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां है और संशोधन कर कर इसमें जो 470 अनुच्छेद हो गए हैं दोस्तों, याद रखिएगा 470। आगे देखिए, संविधान सभा द्वारा किए गए कुछ अन्य कार्य। संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय, देखिए, राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया, ठीक ना, राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया कब? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। उसके बाद है 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को अपनाया गया। 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को अपनाया गया और 26 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत को अपनाया गया। दो दो दिन का अंतराल है, 24 जनवरी राष्ट्रगान, 26 जनवरी राष्ट्रीय गीत, 24 जनवरी राष्ट्रगान, 26 जनवरी राष्ट्रीय गीत। याद हुआ? स्वतंत्र, अब देख लीजिए, स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल। स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। तो उसमें कौन-कौन जो भारत के नेतृत्व कर रहे थे उनको कौन-कौन सा पद मिला था?
तो देखिए क्या क्या हम देख लेते हैं। देखिए जवाहरलाल नेहरू को प्रधानमंत्री का पद मिला था, अंतरिम मंत्रिमंडल का जो सरकार बना था उसमें। वल्लभ भाई पटेल को गृह मंत्री, वल्लभ भाई पटेल को कौन सा पद मिला था? गृह मंत्री। वल्लभ भाई पटेल को कौन सा पद मिला था? गृह मंत्री, ठीक है। उसके बाद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को कौन सा पद मिला था? शिक्षा मंत्री। भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, याद रखिएगा। और कांग्रेस के सबसे कम मतलब यंग अध्यक्ष कौन थे? तो यही थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। डॉक्टर जॉन मथाई, जो डॉक्टर जॉन मथाई को कौन सा पद मिला था? रेलवे मंत्री। डॉक्टर जॉन मथाई को कौन सा पद मिला था? रेलवे मंत्री। डॉक्टर जॉन मथाई को कौन सा पद मिला था? रेलवे मंत्री, याद हुआ। उसके बाद जगजीवन राम, जगजीवन राम को कौन सा मंत्री मिला था? श्रम मंत्री। जगजीवन राम को अंतरिम सरकार में कौन सा पद मिला था? तो श्रम मंत्री मिला था। जगजीवन राम को श्रम मंत्री का पद मिला था। बलदेव सिंह, बलदेव सिंह को अंतरिम सरकार में कौन सा पद मिला था? तो रक्षा मंत्री। बलदेव सिंह को अंतरिम सरकार में कौन सा पद मिला था? तो रक्षा मंत्री। उसके बाद है राजकुमारी अमृत कौर, राजकुमारी अमृत कौर को अंतरिम सरकार में स्वास्थ्य मंत्री का पद मिला था। राजकुमारी अमृत कौर को स्वास्थ्य मंत्री का पद मिला था। और आर के सनमुगम सेठी, आर के सनमुगम सेठी को वित्त मंत्री का पद मिला था अंतरिम सरकार में। क्लियर हो गया, याद हो गया। चलिए आगे देखिए, तो हमारे दोस्तों यहीं पर समाप्त होता है ये, ठीक ना, यहीं पर यह समाप्त होता है आज का हमारा संविधान सभा का टॉपिक। उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। और इसका टेलीग्राम पर पीडीएफ ले लीजिएगा, आप लोग चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको, और इस तरह का पूरा संविधान हम कंप्लीट करवा देंगे बारी बारी से पीडीएफ के तहत, ठीक है दोस्तों। तो अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो एक बार हमसे जुड़ जाइएगा सब्सक्राइब कर कर। Take care, bye bye.